दोस्तों, कभी भी अगर कोई ऐप या फिर हैकर्स हमारे फ़ोन को हैक करते हैं और वो हमारे यहाँ पे जो camera होता है उसका एक्सेस पाते हैं, ठीक है, तो हमें पता नहीं चलता, ठीक है, वो बैकग्राउंड में ये प्रोसेस सब चलती रहती है, ठीक है, हमें पता नहीं रहता। तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे एक ऐप दिखाने वाला हूँ कि वो ऐप अगर कोई भी बैकग्राउंड में कोई भी ऐप्स हो या फिर हैकर्स हो, अगर आपके camera को एक्सेस कर रहा है, ठीक है, आपको यहाँ पे पता चलना चाहिए कि यहाँ पे स्क्रीन पर क्या चल रहा है, यानी कि आपको camera को यहाँ पे hack किया गया है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक ग्रीन ट्रिक का ऑप्शन आपको दिखेगा। यहाँ पे ग्रीन अगर दिखेगा तो आपको समझ लेना है कि आपका camera जो है वो hack हो चुका है या फिर कोई भी बैकग्राउंड में चल रहा जो ऐप है वो आपके camera को एक्सेस कर रहा है। तो इसके लिए दोस्तों आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा और प्ले स्टोर पर आपको एक एक्सेस डॉट के नाम से एक एप्लीकेशन मिलेगा, इसको आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। अब ये मैंने पहले से ही डाउनलोड किया है तो मैं यहाँ पे ओपन पे क्लिक करूंगा। अब ओपन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों एक्सेस डॉट ये जो है आपको यहाँ पे एनेबल करना पड़ेगा। अब इसको आपको परमिशन देनी पड़ती है, इसके लिए आपको डाउनलोड सर्विस में जाना है और डाउनलोड सर्विस में आपको यहाँ पे नीचे एक्सेस डॉट दिखेगा, इस पर आपको एक्सेस डॉट की परमिशन यहाँ पे दोस्तों देनी है। इसके बाद आपको अलाउ पे क्लिक करना है, ओके। अलाउ पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये क्या करेगा, अभी मेरा यहाँ पे स्क्रीन पर एक और ऐप चल रहा है, इस वजह से ये परमिशन नहीं दे रहा है, तो मैं वीडियो को यहाँ पे पॉज कर कर, ठीक है, इसकी जो परमिशन है ये मैं आपको यहाँ पे ग्रांट करके देखूंगा और बाद में आपको camera एक्सेस करने के बाद कैसे आपको स्क्रीन पे पता चलेगा कि हमारा camera का एक्सेस चल रहा है। तो दोस्तों एक्सेस डॉट की यहाँ पे परमिशन हमने यहाँ पे दे रखी है, ओके। अब देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे आपको camera का एक्सेस नहीं है, इस वजह से रेड दिखा रहा है, ठीक है। अभी मैं क्या करूंगा, यहाँ पे camera का camera यहाँ पे ओपन करूंगा तो यहाँ पे ये जो रेड दिखा रहा है ये ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे camera को, ठीक है, इस प्रकार से कर लेता हूँ। अभी मेरा बैकग्राउंड इस ज़्यादा अच्छा न होने की वजह से यहाँ पे देखिए ग्रीन दिखा रहा है, ओके। आप कौन सा भी camera यूज़ करोगे, अगर फ्रंट का camera आप यूज़ करते हो तो यहाँ पे ग्रीन दिखाता है, ओके। तो यहाँ पे देखिए हम इसको मिनिमाइज करेंगे फिर से। कोई भी ऐप हो, अगर आपका व्हाट्सअप हो तो व्हाट्सअप भी क्या करता है, यहाँ पे आप एक्सेस करोगे camera का तो ठीक है, यहाँ पे देखिए अगर हम फ्रंट का camera यूज़ करते हैं तो यहाँ पे ये ग्रीन बन जाता है, ओके। तो इस प्रकार से आप दोस्तों यहाँ पे अगर आपका बैकग्राउंड में चल रहा कोई भी ऐप आपका camera यूज़ कर रहा है या फिर हैकर्स आपका camera यूज़ कर रहे हैं तो ये ऐप आपको बता देगा कि आपका camera यहाँ पे hack हो चुका है या फिर camera को कोई ऐप यहाँ पे यूज़ कर रहा है। तो इससे आप जो है अपने सेटिंग में जाकर ऐप्स को चेक कर सकते हो और वो जो ऐप है उसको आप यहाँ पे क्या करोगे, ब्लॉक करोगे, तो आपको आपकी जो प्राइवेसी है दोस्तों यहाँ पे बरकरार रहेगी। तो दोस्तों इस प्रकार के और टेक्निकल की वीडियो देखने के लिए ये जो वीडियो देख रहे हो, इस वीडियो के नीचे जो लाल SUBSCRIBE का बटन है उस पर टैप कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक करने के बाद ऑल पर क्लिक कीजिए। इस वीडियो को, ये वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी यहाँ पे हेल्पफुल लगा है तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।